ओके, सो अब हम लोग कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस या कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टर्स इसमें देखते हैं क्या है। तो हम लोग यहाँ पर uh, दो टाइप के कॉम्बिनेशन पढ़ने वाले हैं। एक कॉम्बिनेशन जो सीरीज़ कहते हैं और दूसरे वाले को हम पैरेलल कहते हैं। तो इन दोनों का फ़र्क समझ लेते हैं। उसके बाद इन दोनों का डेरिवेशन देखेंगे, कैसे हम इसको डिराइव कर सकते हैं इनके फॉर्मूलाज को, और उसके बाद इनके सिग्निफिकेंस, इनका क्या इंपॉर्टेंस है वो देख लेंगे। ठीक है, तो कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस में पहला सीरीज़ वाला है। तो सीरीज़ में क्या है गाइस, दो या दो से ज़्यादा रेजिस्टर्स एक के बाद एक कॉन्जिक्यूटिवली, बिल्कुल एक के बाद एक consecutively end to end connected. जैसे देखो एक है, दूसरा है, उसकी जस्ट बाद दूसरा है, और एंड टू एंड, इसका एक एंड उसका दूसरा एंड, एकदम एंड टू एंड ये लोग कनेक्टेड है। आई बात समझ में? तो इसे हम कहते हैं रेजिस्टेंस इन सीरीज। ये सीरीज कॉम्बिनेशन है। So when two or more resistors are connected end to end consecutively, they are said to be connected in series. इसके बाद एक और आएगा, उसके बाद एक और आएगा। मैं कैसा मानता हूँ सीरीज़ और पैरेलल को अगर आपको समझना है तो मैं क्या समझता हूँ, मैं ये समझता हूँ कि भाई मान लेते हैं कि एक, एक पानी का पाइप है, एक वाटर पाइप है, ठीक है। अब यहाँ से जो भी वाटर एंटर करेगा, बराबर, वही वाटर इस आर वन के थ्रू जाएगा ऐसे ऐसे करके, और वही वाटर इस आर टू की तरफ ही जाएगा, मतलब आर टू से भी पास होगा। तो इस तरह जो पानी यहाँ से निकल रहा है वही पानी इसमें भी जा रहा है, यानी दोनों रेजिस्टेंस में आर वन में आर टू में दोनों में सेम वाटर जा रहा है। तो मैं ये मानता हूँ कि भाई ये लोग सीरीज़ में कनेक्टेड है, बराबर है। यहाँ पर वाटर का लाइन जो है वो डिवाइड नहीं हो रहा है, एक ही लाइन में जा रहा है, तो इनका कनेक्शन जो है सीरीज़ में है। पैरेलल का समझ लेते हैं अभी। पैरेलल जो है एंड टू एंड कनेक्टेड नहीं होते, ये बिटवीन सेम कॉमन पॉइंट, यानी एक पहले का रजिस्टर का और दूसरे रजिस्टर का एक एंड एक जगह पर रहेगा और दूसरा एंड भी किसी और एक ही सेम जगह पर रहेगा। जैसे देख लो आर वन का ए वाला एंड ए पर है, आर टू का एक एंड उसी ए पर है और दूसरा एंड बी पर है। तो ये दोनों ऐसे रजिस्टर्स हैं, या दो या दो से ज़्यादा, तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, कितने भी हो सकते हैं। जब वो सेम कॉमन पॉइंट बीच, दो कॉमन पॉइंट के बीच में जब कनेक्टेड होते हैं तब हम उन्हें क्या कहते हैं, रेजिस्टेंस इन पैरेलल, बराबर। जैसे कि हमारा जो स्विच बोर्ड होता है उसमें देखो फैन, लाइट, उसी में हम चार्जर का भी कनेक्शन कर सकते हैं। समझ में आ रहा है? एक ही लाइट थोड़ी होता है, तीन चार लाइट होते हैं, फिर टीवी होता है। तो वो सब क्या है, ये टीवी, ये फैन, ये लाइट, ये सब रेजिस्टर्स है, ये सब एक एक रेजिस्टर्स है, ये सब इनको आप सबको एक एक रेजिस्टर कह सकते हो। और ये सब के सब उसी दो कॉमन पॉइंट के बीच में कनेक्टेड है। तो आप एक बटन ऑन करते हो, वहाँ काम हो जाता है।
समझ में आ रहा है कि नहीं? तो they are connected between same common point, उनका जो कनेक्शन पॉइंट है वो सेम कॉमन पॉइंट है इन सब का। तो ये अपने रेजिस्टर्स है जो सेम कॉमन पॉइंट के बीच में कनेक्टेड होते हैं। इसमें अगर हम पानी का पाइप माने तो जैसे ही पानी यहाँ जाएगा ए पर, यहाँ का पानी अलग डिवाइड हो जाएगा, यहाँ का पानी अलग डिवाइड हो जाएगा। तो पानी दिख रहा है डिवाइड हो गया, ये वाटर पाइप क्या हो गया, डिवाइड। तो जब डिवाइड हो गया तो क्या होगा, पैरेलल में। जब डिवाइड हो गया तो क्या होगा, पैरेलल। ये कनेक्शन पैरेलल में होता है, समझे बच्चों? और जब डिवाइड नहीं होता है, सेम चीज़ जा रहा है, तो किसमें हो गया वो, सीरीज में हो गया। तो इसके ऊपर बहुत सारे हम सम्स करेंगे, बहुत सारे न्यूमेरिकल्स करेंगे, तो उस समय पर भी मैं आपको सेपरेटली हर चीज़ में, हर सम में ये लॉ को अप्लाई करके दिखाऊंगा कि किस तरह से डिवाइड हो रहा है, किस तरह से डिवाइड नहीं हो रहा है, ठीक है।